राधे राधे सभी को। So friend Delhi police constable exam समाप्त हो चुके हैं और ये एग्ज़ाम जो थे चौदह नवंबर से शुरू हुए थे और तीन दिसंबर तक चले थे। तो हम आपके लिए एक फ़ाइनल एनालिस्ट लेके आ चुके हैं, कितने मार्क्स की ज़रूरत पड़ेगी मेल और फीमेल को ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के लिए, यानी कि आपकी फाइनल कट ऑफ क्या जा सकती है, आज हम वो देखने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देख लेना और अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन क्लिक कर लेना ताकि आपके पास सारी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुँचते रहें। तो चलते हैं फ्रेंड कट ऑफ की तरफ। अगर हम बात करें इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी की, तो साढ़े सात हज़ार से ऊपर इसमें वैकेंसी निकाली गई थी और जो ये एग्ज़ाम था चौदह नवंबर से शुरू हुआ था, तीन दिसंबर तक चला था। तो हमने कंप्लीट ये एग्ज़ाम फॉलो किया था, काफ़ी बच्चों से फीडबैक भी लिया है। तो आज हम दिखाने वाले हैं कि आपकी फाइनल कट ऑफ क्या बन सकती है और कितने मार्क्स की आपको जरूरत पड़ने वाली है। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं फीमेल्स की। फीमेल को कितने नंबर चाहिए होंगे क्वालिफाई करने के लिए वो देखने वाले हैं। तो अगर हम बात करें फ्रेंड्स हंड्रेड मार्क्स में, क्योंकि हंड्रेड मार्क्स का पेपर था, तो सौ में से यू आर की जो कट ऑफ जाएगी फीमेल की वो जाएगी सिक्सटी एट से सेवेंटी थ्री के बीच में। अगर फीमेल कैंडिडेट है और उसके मार्क्स इस दायरे में आ रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट वो एग्ज़ाम क्वालिफाई करने वाला है, वो अपनी फिजिकल की तैयारी कर सकता है। तो आपको कितने मार्क्स की जरूरत पड़ेगी, सिक्सटी एट से सेवेंटी थ्री के बीच में अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं तो आराम से क्वालिफाई करने वाले हैं। वहीं पे अगर हम ओबीसी की बात करें तो सौ में से सिक्सटी फाइव से सेवेंटी के बीच में अगर आपके मार्क्स आ गए तो हंड्रेड टेन परसेंट आप एग्जाम क्वालिफाई कर जाएंगे और आपको सेकेंड राउंड के लिए जाने की तैयारी मिल जाएगी। तो आपके मार्क्स कितने आने चाहिए, सिक्सटी फाइव से सेवेंटी के बीच में। वहीं पे अगर हम बात करें ओ एच वालों की, तो अगर वो हंड्रेड में से सैंतीस से बयालीस के बीच में अगर उनके नंबर आ गए तो वो आराम से ये एग्ज़ाम क्वालिफाई कर जाएंगे और वो नेक्स्ट राउंड के लिए जा सकते हैं। अगर वहीं हम बात करें एस टी वालों के लिए, तो हंड्रेड में से पचपन से साठ के बीच में अगर एस टी वालों के नंबर आ गए तो समझ लीजिए आराम से क्वालिफाई कर जाओगे और सेकेंड राउंड के लिए जा रहे हो। तो पचपन से साठ के बीच में आपके नंबर आने चाहिए, आप ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करने वाले हैं। और एससी वालों को कितने मार्क्स जरूरत पड़ेगी, एससी वालों के लिए साठ से पैंसठ के बीच में अगर ये मार्क्स नंबर लेके आ गए तो आराम से आप ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करने वाले हैं, आपको कोई नहीं रोकेगा सेकेंड राउंड जाने से। ठीक है, तो एससी वालों को कितने चाहिए होंगे, साठ से पैंसठ के बीच में। अगर वहीं बात करें हम ई डब्ल्यू एस वालों की, तो पैंसठ से सत्तर के बीच में अगर ई डब्ल्यू एस वालों के नंबर आ गए, यानी कि इस कैटेगरी के जो भी स्टूडेंट हैं उनके नंबर पैंसठ से सत्तर के बीच में आ गए तो आप आराम से क्वालिफाई कर जाओगे और आप सेकेंड राउंड की तैयारी करने जा सकते हो। तो ये कट ऑफ रहेगी फीमेल्स वालों के लिए। जो भी फीमेल कैंडिडेट हैं वो इनमें से किसी भी कैटेगरी के अंदर आती है, तो अगर आपके मार्क्स इन कैटेगरी से किसी के बीच में आ रहे हैं तो आप आराम से क्वालिफाई कर जाएंगे और सेकेंड राउंड के लिए चली जाएंगी। ठीक है, और वहीं अगर मैं बात करूँ फ्रेंड इसमें गुड अटैम्प्ट की, तो जिस इस बच्चे ने ये पेपर दिया है तो इसमें गुड अटैम्प्ट आपका क्या होगा, तो रीजनिंग की अगर मैं बात करूँ तो पच्चीस नंबर की रीजनिंग आती है, जिसमें आपका जो गुड अटैम्प्ट बनने वाला था वो है 21 से 23 के बीच में। और वहीं पे जनरल अवेयरनेस देखोगे तो 50 नंबर की जनरल अवेयरनेस थी और ये काफ़ी बड़ी वेटेज रखी थी इसने दिल्ली कांस्टेबल एग्जाम के अंदर। तो इसके अंदर अगर आपको गुड अटैम्प्ट की बात करें तो 32 से 34 के बीच में अगर आप नंबर लेके आ गए इसके अंदर तो डेफिनेटली आप आराम से क्वालिफाई कर जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। जनरल अवेयरनेस के अंदर आपको 32 से 34 के बीच में नंबर की जरूरत पड़ेगी। वहीं पर आपकी मैथ की बात करें तो मैथ में आपके 15 नंबर के क्वेश्चन रहते हैं, जिसमें से आपका गुड अटेम्प्ट क्या बनेगा, 9 से 11 के बीच में। अगर आपने 9 से 11 के बीच में नंबर ठीक कर लिए तो आपका गुड अटेम्प्ट होने वाला है। और वहीं पे कंप्यूटर 10 मार्क्स का रहता है, तो 7 से 9 नंबर आप कंप्यूटर में लेके आ गए तो ये आपका गुड अटेम्प्ट माना जाएगा, यानी कि आप इजीली ये एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हैं। यानी कि अगर आपके 69 से 77 के बीच में नंबर लेके आ गए 100 में से, तो आपका ये अच्छा अटैम्प्ट होगा और आप पेपर क्वालिफाई कर सकते हैं, यानी कि सेकेंड राउंड के लिए जा सकते हैं। ठीक है, तो ओवरऑल देखो तो रीजनिंग ईजी थी, general awareness easy to moderate था, मैथ की बात करें तो ईजी टू मॉडरेट था और कंप्यूटर भी ईजी टू ईजी बनाया गया था। मतलब कि पेपर ज़्यादा टफ नहीं था। जितने बच्चे आ रहे थे बोल रहे थे कि ठीक ठाक पेपर है, पर जनरल अवेयरनेस में कहीं उनको टफनेस दिख रही थी, मैथ में थोड़ी टफनेस दिख रही थी, बाकी रीजनिंग में उनको कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आई, कंप्यूटर में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आई। तो पेपर का जो ओवरऑल लेवल था, डिफिकल्ट लेवल की बात करें तो ईजी टू मॉडरेट बनाया गया था, मतलब कोई टफ पेपर नहीं बनाया गया था। ठीक है, अगर मैं बात करूँ फ्रेंड मेल कैंडिडेट की, देखो मेल कैंडिडेट को कितने मार्क्स की जरूरत पड़ने वाली है एग्जाम क्वालिफाई करने की 100 में से, तो 100 में से अगर मेल कैंडिडेट के 68 से 73 के बीच नंबर आ गए तो यूआर वाला कैटेगरी का जो भी स्टूडेंट होगा वो आराम से क्वालिफाई कर लेगा, यानी कि सेकंड राउंड के लिए आप जा सकते हो। तो आपको कितने मार्क्स की जरूरत पड़ेगी, 68 से 73 के बीच में अगर आप नंबर लेके आ गए तो आप आराम से क्वालिफाई कर लेंगे। वहीं पे ओबीसी को 100 में से पैंसठ से 70 के बीच में नंबर की जरूरत पड़ेगी आपको सेकंड राउंड जाने के लिए। तो ओबीसी कैंडिडेट जो भी होंगे, जो भी ओबीसी से आ रहे होंगे मेल कैंडिडेट, उनको पैंसठ से 70 के बीच में नंबर की जरूरत पड़ेगी। और वहीं पे ओएच वालों को 100 में से कितने नंबर की जरूरत पड़ेगी, 37 से 42 के बीच में। अगर हम बात करें एसटी वालों की, देखो एसटी वालों को चाहिए होंगे मेल कैंडिडेट को 55 से 60 के बीच नंबर। अगर आपके 55 से 60 के बीच नंबर आ गए, आप डेफिनेटली ये एग्जाम क्वालिफाई करेंगे, सेकंड राउंड के लिए चले जाएंगे। तो 55 से 60 के बीच आपको नंबर की जरूरत पड़ेगी। और वहीं पे एससी वालों को कितने नंबर की जरूरत पड़ेगी, 60 से 65 के बीच में। अगर आप 60 से 65 के बीच नंबर लेके आ गए तो आप आराम से क्वालिफाई कर जाएंगे, यानी कि सेकंड राउंड के लिए जा सकते हैं। और ईडब्ल्यूएस वालों को कितने नंबर की जरूरत पड़ेगी, पैंसठ से 70 के बीच में 100 में से। तो अगर आप पैंसठ से 70 के बीच में नंबर लेके आ गए ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट, जो भी ईडब्ल्यू से आ रहा होगा मेल कैंडिडेट, तो उसको पैंसठ से 70 के बीच में नंबर की जरूरत पड़ेगी और वो एग्जाम क्वालिफाई कर जाएगा। तो ये फाइनल कट ऑफ बनने वाली है, इसके, इससे बाहर नहीं होने वाली है। ठीक है ना, जितना ही फीडबैक मिला है, जितने भी एनालिसिस किया है हमने, इससे बाहर कट ऑफ नहीं होने वाली है। अगर आपको कुछ लगता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, बाकी ये आपकी फाइनल कट ऑफ रहेगी और आपको जल्द ही आपको कट ऑफ देखने को मिल भी जाएगी। और अगर जो भी बच्चा बीच नंबर लेके आ रहा है तो अपने वो सेकंड राउंड की तैयारी करे, यानी कि अपनी फिजिकल की तैयारी करे वो आगे। ठीक है, और फ्रेंड इसी प्रकार की और वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन क्लिक कर लें ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहें। सो राधे राधे, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।